नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल से जो नया वीक स्टार्ट हो रहा है उसमें मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है और ये जो पॉजिटिविटी है इस पॉजिटिविटी में क्या बैंक निफ्टी भी पार्टिसिपेट करेगा या फिर निफ्टी ही पच्चीस हज़ार की तरफ बढ़ेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट की। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में मैंने जो फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन जिसमें निफ्टी 400 पॉइंट भागा था, उस दिन मैंने आपको बताया था कि मार्केट फैक्टरिंग कर रहा है यूएस मार्केट को। यूएस मार्केट में एक अच्छा खासा बाउंस बैक आ सकता है, इसी वजह से मार्केट हमारा कंटिन्यू डे हाई पे क्लोज हुआ था। तो आप देख सकते हो डाउ करीब करीब आपका 686 पॉइंट चढ़ के बंद हुआ और नैस्डैक भी करीब 196 पॉइंट यहाँ पे चढ़ के बंद हुआ। इवन यूएस के सारे इंडेक्स अगर देखा जाए तो एक से डेढ़ परसेंट ऊपर जाके बंद हुए हैं और जो विक्स था वहाँ का जो जंप किया था वो करीब छः परसेंट ड्रॉप हुआ है। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि जो यूएस मार्केट में करेक्शन आया था बेसिकली, अब ये यहाँ से अगर रिबाउंड होगा तो हमारा मार्केट क्या है ईजिली पच्चीस हज़ार की तरफ बढ़ सकता है, पच्चीस हज़ार दो सौ, तीन सौ भी जा सकता है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगर हम यहाँ पे चीज़ों को समझें तो अपने अगर मार्केट की एनालिसिस देखें तो यहाँ पे उसको समझते हैं तो उसके लिए हमारे पास सिंपल सी चीज़ है, अपने मार्केट पे चलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखो ऑप्शन चेन के हिसाब से अगर मैं बताऊं, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जब न्यू सीरीज स्टार्ट हो रही थी यानी थर्सडे का ट्रेडिंग सेशन था, उस दिन मैंने आपको ये बताया था कि जो बेसिकली एक शॉर्ट स्ट्रेडल की वैल्यू है वो करीब सात सौ साढ़े सात सौ रुपये की चल रही है। ठीक है ना, अगर आप अभी भी देखोगे, लेट अस सपोज अगर हम चौबीस हज़ार आठ सौ को देखते हैं, चौबीस हज़ार आठ सौ के जो शॉर्ट स्ट्रेडल है मंथली, वीकली की बात नहीं कर रहे हैं हम, मंथली की बात कर रहे हैं। ठीक है, आपको दिखेगा यहाँ पे भी करीब करीब जो वैल्यू चल रही है 425 कॉल है और 300 रुपये की पुट है। अगर देखा जाए तो करीब करीब 735 पॉइंट का यहाँ पे प्रीमियम चल रहा है। इसका मतलब क्या है, अगर यहाँ से भी अगर आप रेंज को मेज़र करते हो तो करीब करीब ईजिली 25,300 और नीचे की तरफ देखा जाए तो 24,300 इस जोन के अंदर ये घूम सकता है मार्केट, ये ध्यान में रखिएगा। अब ऊपर जाहिर सी बात है जो पच्चीस हज़ार का लेवल है वो एक राउंड फिगर है, वो निकलेगा तो ईजिली 100 से 200 पॉइंट की रैली बन सकती है। तो ऊपर जो रेजिस्टेंस फेस करेगा 25,150 और 200 पे आपको वहाँ पे ये निफ्टी रेजिस्टेंस फेस करेगा, ये ध्यान में रखिएगा। चाहे आप चौबीस आठ सौ के शॉर्ट स्ट्रेडल से नापें, चाहे आप चौबीस सात सौ के शॉर्ट स्ट्रेडल से नापें, तो जिन्होंने भी नीचे के लेवल पे शॉर्ट स्ट्रेडल बनाया होगा उनको डेफिनेटली 25,250 के आसपास वहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करना ही पड़ेगा निफ्टी को। और जिन लोगों ने 25,000 का बनाया होगा उनके लिए ठीक ठाक है, क्योंकि नीचे आपका जो एक कह सकते हैं जो सेफ हैंड है वो अब आपका 24,700 का बन जाएगा या फिर 24,600 का बन जाएगा और ऊपर 25,400 500 का जोन ईजिली खुला रहेगा। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अब शॉर्ट स्ट्रेडल की बहुत सौ को कहानी समझ में नहीं आती है कि एक्चुअल में कहानी क्या चलती है, तो वो मैं सिंपल सी बता देता हूँ कि देखो टोटल प्रीमियम जो होता है दोनों का, यानी कॉल और पुट का प्रीमियम मिला के आपको एक रेंज मिलती है। अगर उस रेंज के पास मार्केट बहुत तेज़ी से चला जाता है, मान लो चौबीस हज़ार आठ सौ से कल ही निफ्टी पच्चीस हज़ार सौ पहुँच जाए, तो पच्चीस हज़ार के बाद का जो लेवल होगा वो इतनी तेज़ी से नहीं निकलेगा, क्योंकि जिन लोगों को यहाँ पे कॉल जो लॉस हो रहा है, पुट तो डिके हो जाएगी, कॉल लॉस हो रहा है, तो ये कभी ना कभी मार्केट में सेलिंग कर सकते हैं अपनी पोजीशन को एग्जिट करने के लिए। तो ऑप्शन सेलिंग का मतलब ये नहीं होता कि अगर आपकी पोजीशन एक दिन अगर आपके अगेंस्ट जाती है तो नेक्स्ट डे या उसके अगले दिन या दो दिन बाद मार्केट फिर वहीं आने की कोशिश करता है जहाँ से मूव किया है, ताकि जो लोग कॉल में ट्रैप हुए या फिर पुट में ट्रैप हुए वो अपनी पोजीशन से एग्जिट कर सकें। ये सिंपल सा लॉजिक होता है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अपनी एनालिसिस चलते हैं तो सबसे पहले निफ्टी देखते हैं। तो निफ्टी का अगर मैं यहाँ पे देखो, अगर मूविंग एवरेज वाइज देखूँ तो 50 डे मूविंग एवरेज पास आता है, तो अभी इससे काफ़ी ज़्यादा ये दूर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि यहाँ पे जो पच्चीस हज़ार और पच्चीस हज़ार एक सौ पचास का जो लेवल होगा वो रेजिस्टेंस का लेवल रहेगा, वहाँ पे आपको बाय नहीं करना है। अगर आप बाइंग में इंटरेस्टेड हो तो यहीं से आप बाय करके पच्चीस हज़ार पचास तक के टारगेट को प्ले करो, ठीक है ना, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे देखें, जैसे मान लो अगर हम बॉलिंजर बैंड लगाते हैं तो बॉलिंजर बैंड में भी अगर आप देखोगे तो ये टॉप पे ऑलमोस्ट पहुँच चुका है। तो हो सकता है ये यहाँ कहीं पच्चीस हज़ार पचास पे रेजिस्टेंस फेस करे, क्योंकि बॉलिंजर बैंड्स के बाहर मार्केट कम जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। तो ये टॉप पे आ गया तो जाहिर सी बात है यहाँ से इसको थोड़ा सा करेक्शन दिखा के फिर मूवमेंट करना पड़ेगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ पच्चीस हज़ार आपके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार पचास, वो चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब अगर हम नॉर्मल एनालिसिस की बात करें तो उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले 15 मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से चलते हैं। तो हमें क्या है, अपना बाइंग एरिया ढूंढना है। तो हमारे लिए जो बाइंग एरिया होगा वो क्या होगा, सबसे अच्छा बाइंग एरिया है आपका एक तो चौबीस हज़ार सात सौ साठ, ठीक है, और इसके बाद है सबसे अच्छा वो है चौबीस हज़ार सात सौ तेरह से लेके चौबीस हज़ार छः सौ साठ का। अगर चौबीस हज़ार साठ, चौबीस हज़ार छः सौ साठ आपको निफ्टी जब भी मिले आप इजीली बाय करिएगा, क्योंकि यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक देखने को मिलेगा। ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ऊपर की तरफ टारगेट वही पच्चीस हज़ार का टारगेट हमारा इंटैक्ट है। जब तक पच्चीस हज़ार हिट नहीं होता हम थोड़ा सा पॉजिटिव साइड पे ही कामकाज करेंगे, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर कल बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है, पच्चीस हज़ार ये हिट कर देता है गैप अप में ही, तो फिर थोड़ी सी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, बट अगर ऑन स्क्रीन बढ़ता है तो डेफिनेटली अपॉर्चुनिटी मिलेगी बाइंग करने के लिए, और पच्चीस हज़ार हमारा टारगेट रहेगा, ठीक है। वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी देखो सिंपल सी चीज़ है, फिफ्टी मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर बैंक निफ्टी देखा जाए तो फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर ये कामकाज करने लगा है, ठीक है। अब इसके लिए जो टारगेट होगा वो आपका होगा सीधा सीधा फिफ्टी वन फाइव हंड्रेड, और फिफ्टी वन फाइव हंड्रेड निकलता है तो फिफ्टी वन नाइन हंड्रेड के आसपास जाने की कोशिश करेगा। तो यहाँ से भी इसके बाद छः सौ सात सौ पॉइंट है ईजिली चलने के लिए। तो आपको करना क्या है, अगर ये फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास दोबारा से मिल जाता है या फिर आपका फिफ्टी थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास मिल जाता है तो डेफिनेटली आप एक पोजिशनल मंथली कॉल लेके काम कर सकते हो। ये पॉइंट ध्यान में रखना, वीकली मत लेना क्योंकि वीकली में डिके बहुत जल्दी लग जाता है। मंथली आप फिफ्टी वन फाइव हंड्रेड की या फिफ्टी वन थाउजेंड की कॉल लेके काम कर सकते हो। ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए, क्योंकि अब बैंक निफ्टी भी रिबाउंड करना स्टार्ट हुआ है तो हो सकता है बैंक निफ्टी यहाँ से और अगर 500-600 पॉइंट चलता है तो निफ्टी के लिए बहुत अच्छा है, ईजिली पच्चीस हज़ार जा सकता है। ठीक है, तो निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, ये दोनों आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं और ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन बता दी है कि ऑलरेडी पॉजिटिव चल रही है। थोड़ा सा यहाँ पे जो करेक्शन आया था उसका बेनिफिट हमारे मार्केट को मिलेगा, क्योंकि यहाँ से ये जैसी रिकवर करना स्टार्ट होंगे तो फिर हमारा मार्केट सस्टेनेबल पच्चीस हज़ार की तरफ और हो सकता है bank Nifty life time high की तरफ भी बढ़ सकता है। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।